आब हमें का करबै मालिके जब नहि छथिन तऽ हम कोन चीज करियै? ओ रहथिन तऽ हमरा तनिक आशा रहै।
नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और बिहार के बड़े दलित नेता रहे रामविलास पासवान के निधन के बाद उनके द्वारा स्थापित दल लोक जनशक्ति पार्टी में जिस तरीके से पासवान के छोटे भाई pashupati paras और बेटे चिराग पासवान में जंग छिड़ी है, उसे देखते हुए अब नहीं लगता कि पार्टी में दो फाड़ होने से कोई बचा सकता है। एक तरफ जहां pashupati paras ने चिराग पासवान को संसदीय दल नेता पद से हटाने के बाद अध्यक्ष पद से भी हटा दिया है और कार्यकारिणी की बैठक बुला करके उनको अध्यक्ष बनाने की तैयारी है, वहीं दूसरी तरफ चिराग पासवान ने पुरानी चिट्ठी जारी करके ये साबित करने की कोशिश की है कि चाचा दगाबाज है, पापा के सामने भी इन्होंने बगावत की थी, जिसको लेकर के पापा बहुत दुखी थे। इनके ऊपर परिवार को लेकर के चलने की जिम्मेदारी थी जो इन्होंने नहीं निभाई और साथ में उन्होंने भी कार्यकारिणी आहूत करने की बात कही है। इस बीच जब ये बात ramvilas paswan की पहली पत्नी राजकुमारी देवी तक पहुंची तो वो रोने लगी, भावुक हो गई और कह रही हैं कि मालिक के न रहने के बाद ये क्या हो रहा है। सुनिए उनको।
आब हमें का करबै मालिके जब नहि छथिन तऽ हम कोन चीज करियै? ओ रहथिन तऽ हमरा तनिक आशा रहै।
तो जैसा कि आपने सुना, काफ़ी दुखी हैं, कह रही हैं कि जब वही नहीं है तो मैं क्या बोलूं। लेकिन जब कुरेदा गया तब वो कह रही हैं कि चिराग को चाहिए कि वो अपनी दोनों बहनों, यानी कि पहली पत्नी राजकुमारी देवी से दो बहनें हैं, आशा और उषा। आशा के पति anil sadhu राष्ट्रीय जनता दल में हैं, उनसे चिराग पासवान के मतभेद हैं और ये मतभेद ramvilas paswan के सामने ही हो गया था, तब वो आ, लोजपा छोड़ करके और आरजेडी में चले गए थे। लेकिन जो उषा हैं, उनके पति जो धनंजय है, वो इनसे मिल करके, चिराग पासवान से मिल के चलते हैं और उन्होंने टिकट भी दिया था। तो अब पहली पत्नी यानी कि चिराग पासवान की बड़ी माँ जो राजकुमारी देवी है, वो ये चाहते हैं कि उनको दो, उनकी दोनों बेटियां, दोनों दामाद और चिराग पासवान मिल करके चलें।
हमरो दू ओ अकेला छथिन आ हमरा दू गो बेटी छै तऽ दू गो दमाद चारियो मिल कर पाँचो आदमी मिल करके अपना अथी करथनी चलथनी।
हाँ। यूं तो वो pashupati paras से भी ये उम्मीद कर रही हैं कि उनकी जिम्मेदारी है और सभी मिल करके चले, लेकिन जिस तरीके से वो आगे बढ़े हैं और सत्ता का जो लालच होता है वो परिवार को लेकर के चलने देने के लिए उनको मजबूर करेगा, ऐसा दिख नहीं रहा है। वो तो दूसरी दिशा में खींचे जा रहा है, खींचे जा रहा है। और इसके पीछे जो मास्टरमाइंड और आर्किटेक्ट बताए जा रहे हैं वो हैं जेडीयू के नेता और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उनके खासम खास ललन सिंह ने इस पूरे ऑपरेशन को अंजाम दिया है और बदला लिया है विधानसभा चुनाव में हार का, क्योंकि चिराग पासवान ने जो है एनडीए से अलग होकर के चुनाव लड़ा और जहां-जहां जेडीयू के मजबूत कैंडिडेट थे वहां अपने कैंडिडेट उतारे, जिसकी वजह से नीतीश कुमार की पार्टी बिहार में तीसरे नंबर की पार्टी बन गई और 43 सीटों पे आकर के सिकुड़ गई। उसी का बदला लिया है नीतीश कुमार ने, pashupati paras को तोड़ करके चिराग पासवान को अलग थलग कर दिया। ऐसे में अब चिराग पासवान के सामने दूसरा विकल्प सिर्फ इतना बचता है कि वो अपनी मां रीना पासवान को आगे करें और बड़ी मां जो राजकुमारी देवी हैं उनको भी साध के चलें, ताकि किसी तरीके से ये संदेश जाए कि ramvilas paswan के न रहने के बाद उनका जो परिवार है वो परेशान है और भाई ने दगाबाजी कर दी। इसी इमोशनल एंगल से उन्होंने पुरानी चिट्ठी, होली पे लिखी गई चिट्ठी को जारी किया है और यही उनकी प्लानिंग है। अब देखते हैं कि वो बड़ी अम्मा को साध पाते हैं या नहीं। तो आप रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.